लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले कोई के कुछ संकेत हमारे लिए शुब होते हैं और कुछ अशुब होते हैं आज हम आपको कोई से जुड़े कुछ कुछ शुब अशुब ही शारों के बारे में बताने डा रहें है अगर किसी गाउव में अधिक संख्या में कोई एकत्रित होकर शौर करें तो उस गाउव पर भारी संकट आने की संभाव ना होती है अगर किसी के मकान पर काउव का जूंडा कर शौर मचाएं तो मकान मालिक पर जान मौल का खत्रा आ सकता है अगर किसी व्यक्ति के उपर कौवा आकर बैट जाए तो उसके धन बस्तमान का विनाश हो सकता है अगर किसी महिला के सिर पर कौवा बैटता है तो उसके पती को भारी संकटों का सामना करना पड़ सकता है अगर कवा आयात्रा करने वाले जातक के सामने आकर समय ये रूप से काउं काउं करे हो और उड़ जाये तो काम में सफलता मिलाती है अगर कवा पानी से भरे घड़े वचरी पर बैठ जाये तो धन धाईय की व्रिद्धी होती है यदि कवा मुह में रोटी मांस आदी का टुकड़ा लाता देखें तो आपकी मनुकामनाय पूरी होती है अगर को आशांत स्वर में पेड़ पर बेट कर बोलता है तो स्त्री सुख मिलता है अगर उड़ता हुआ कवा किसी भी व्यक्ति के सिर पर बीट करें तो उसे कई रोग घे लेते है यदि किसी के मकान पर हड़ी का टुकड़ा गिरा दे तो उस व्यक्ति पर भारी संकट आ सकता है अगर उड़ता हुआ उग्रस्वर में बोलता है तो ये अशुब संकेत माना जाता है